हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर। दोस्तों, रिजल्ट्स का सीज़न शुरू हो चुका है और अब हमें ये देखना होगा, एक नॉर्मल अंडरस्टैंडिंग जो होनी चाहिए हमको, प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग जो होनी चाहिए, मतलब वो किस तरीके से हम एनालिसिस करें। जो भी रिजल्ट आ रहे हैं अब शुरू हो चुके हैं आज से, वैसे तो ऑलरेडी तीन आईटी जाइंट जो कंपनी है, इन्फोसिस, विप्रो एंड टीसीएस, तीनों के रिजल्ट आ चुके हैं। तो यहाँ पर मैं आपको तीनों रिजल्ट का एनालिसिस कर, करनी नहीं मतलब दिखाऊंगा, लेकिन हाँ मैं आपको एक एग्जाम्पल के रूप में आपको दिखाऊंगा कि यहाँ पर आप एनालिसिस कैसे कर सकते हो कि कोई भी रिजल्ट अच्छा है, कोई भी रिजल्ट <coughs> ख़राब है, या फिर कोई भी रिजल्ट बहुत अच्छा, मतलब बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो आपको यहाँ पे खुद ही पता लग जाएगा मतलब रिजल्ट अच्छे हैं या बुरे हैं। आपको यहाँ पे खुद जो मैं आपको सिखाऊंगा उसके बेसिस के ऊपर आपको पता लग जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पर जनरली अब मैं आपको एक एग्जांपल लेता हूँ, जैसे कि आज, अ, यहाँ पर विप्रो का रिजल्ट आया है। तो यहाँ पर रिजल्ट आपको देखेंगे, अगर एक नॉर्मल तरीके से अगर आप रिजल्ट को देखेंगे तो आपको लगेगा अरे वाह कितना बढ़िया रिजल्ट है, ठीक है। जैसे यहाँ पे जो इनका प्रॉफिट है, नेट प्रॉफिट, वो 29.69 मिलियन है, ठीक है, और 29.7 मिलियन जो था वो लास्ट ईयर के क्वार्टर में ही था, ठीक है। और मतलब उन्होंने उतना ही पैसा कमाया, प्रॉफिट कमाया जितना उन्होंने क्यू थ्री के लास्ट ईयर में कमाया था, ठीक। <coughs> रेवेन्यू भी आप चेक करेंगे तो 203, अ, मिलियन के आसपास है, जो कि एक अच्छा रेवेन्यू है, वर्सेस 156 जो पिछला साल के मुकाबले उनका रेवेन्यू अच्छा है। तो यानी कि उनका रेवेन्यू बढ़ा है, प्रॉफिट भी उनका ठीक ठाक है, अच्छा है। तो यानी कि आप नॉर्मल तरीके से अगर आप देखोगे इस एनालिसिस को, इस रिजल्ट को देखोगे तो आपको लगेगा अरे वाह क्या रिजल्ट है, गुड रिजल्ट है। जी हाँ, रिजल्ट ठीक है, रिजल्ट ओके ओके है, लेकिन एक्चुअल में मार्केट किस तरीके से किसी भी रिजल्ट को लेता है वो हमको समझना होगा, मार्केट के पॉइंट ऑफ व्यू से समझना होगा। एक नॉर्मल इंसान के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम समझेंगे तो हम शायद उसको ठीक तरीके से एनालिसिस नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर देखिए, हर रिजल्ट के सामने कुछ आपको एस्टिमेट्स मिलेंगे, ठीक है। एस्टिमेट्स बहुत ज़रूरी हैं आपको समझने। एस्टिमेट्स क्या होते हैं कि मार्केट को क्या एस्टिमेट है, मतलब मार्केट क्या एक्सपेक्ट कर रहा है किसी भी कंपनी के रिजल्ट से। तो अगर विप्रो की बात करें तो विप्रो का जो एस्टिमेट था वो 30.1 मिलियन के आसपास था, उसका प्रॉफिट जनरेट होना चाहिए था क्यू थ्री के, आ, जो रिजल्ट एक्सपेक्टेड थे, जो ये रिजल्ट अनाउंस हुए हैं उसमें आपका 30 बिलियन कम से कम होना चाहिए था। और अगर इसके 30 बिलियन के आसपास अगर होता प्रॉफिट तो हम उसको गुड मानते। क्या मानते? गुड मानते, गुड रिजल्ट। लेकिन अब क्योंकि 30 बिलियन से कम है इसका प्रॉफिट, तो यानी कि इसने एस्टिमेशन जो बाजार का था, मतलब जो बाजार चाहता था, जितना रिजल्ट आना चाहिए था, बाजार की एक्सपेक्टेशन जो थी उसको पूरा नहीं किया है, इसीलिए इसको हम बोलेंगे, क्या कहते हैं इसको, हम इसको बोलेंगे बिलो एक्सपेक्टेशन, ठीक है, बिलो एस्टिमेशन बोल दो या फिर बिलो एक्सपेक्टेशन बोल दो, ठीक है, आप कुछ भी इसको बोल सकते हो। तो अगर बिलो एस्टिमेशन है, आपको दिखने में बड़ा अच्छा लगेगा, लेकिन एग्जैक्टली जो इसका एनालिसिस करने का तरीका है वो यही है कि बिलो एस्टिमेशन जो है वो आपका रिजल्ट अनाउंस किया है विप्रो ने, जो कि मार्केट के पॉइंट ऑफ व्यू से इट इज नॉट गुड, ठीक है, इट इज नॉट गुड। आपको समझ में आया किस तरीके से करना है? आपका नॉर्मल बिहेवियर अगर आप देखेंगे तो यू विल फील कि इट इज़ गुड, लेकिन मार्केट के पॉइंट ऑफ व्यू से it is not good. I hope आप क्लियर हो गया होगा, ठीक है। इसी तरीके से अगर आप कोई भी रिजल्ट देखें, ठीक है, कोई भी रिजल्ट देखें तो उसमें सबसे पहले आप बस यही देखेंगे कि जितना एस्टिमेशन था किसी भी कंपनी का उसके ऊपर जो है अपने एस्टिमेशन को बीट किया है, मतलब जितना भी एक्सपेक्टेशन थी मार्केट, क्या उसके हिसाब से रिजल्ट अनाउंस किया है कंपनी ने या नहीं किया है। अगर किया है, जैसे कि यहाँ पर इन्फोसिस की अगर मैं बात करूँ, जाके खुद चेक कीजिएगा, यही अप्लाई करिएगा, यही रूल अप्लाई कीजिएगा। एस्टिमेशन के ऊपर मतलब बीट एस्टिमेशन, मतलब बीट एस्टिमेशन मतलब जो रिजल्ट है वो बीट एस्टिमेशन कहलाएगा। इन्फोसिस का जो रिजल्ट आया है, ठीक है, तो उसके अंदर रिजल्ट जो है that will be count as a good result, ठीक है। जो भी मार्केट को एक्सपेक्टेशन था वो पूरी एक्सपेक्टेशन फुलफिल कर दी है इन्फोसिस ने, विप्रो ने नहीं की है। यही बात टीसीएस के ऊपर भी अप्लाई होगी। तो टीसीएस जो है वो भी बिलो एस्टिमेशन के अंदर ही उसने रिजल्ट अनाउंस किए हैं, तो वो भी रिजल्ट ऐसे ही कहलाएँगे, not good type of result. I hope ये आपको छोटी सी प्रोसेस फॉलो करने में कोई दिक्कत भी नहीं आएगी और इस चीज़ को आप समझ भी गए होंगे, ठीक है। तो कोई भी रिजल्ट को सही तरीके से मार्केट के पॉइंट ऑफ व्यू से एनालिसिस कीजिए, तभी आपको समझ में आएगा कि वो रिजल्ट अनाउंस जो हुए हैं वो अच्छे रिजल्ट हैं, मार्केट उसको अच्छे तरीके से लेगा या पॉजिटिव तरीके से लेगा या फिर नेगेटिव तरीके से लेगा, तो आपको समझ में आ जाएगा खुद ब खुद, ठीक है। आप नॉर्मल तरीके से रिजल्ट को एनालिसिस मत कीजिएगा। Thank you, thank you so much. उम्मीद करता हूँ ये तरीका रिजल्ट एनालिसिस करने का आपको हेल्प करेगा।
अभी क्योंकि सीज़न जो है वो जस्ट अभी अभी जो है आपका स्टार्ट हुआ है और अभी बहुत सारे मेजर कंपनी के रिजल्ट जो हैं वो अनाउंस होने वाले हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, मैं अगर आपको बताऊँ कि मेरी जो एक्टिविटी है वो पर्सनली मैं कुछ अब जो मेरा ये क्वार्टर चल रहा है उसके अंदर क्वार्टर थ्री के जो रिजल्ट आ रहे हैं उस क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के अंदर जिन जिन कंपनी ने आ, मतलब एस्टिमेशन के अबव जो है आ, जाके रिजल्ट अनाउंस करेगी उन सब कंपनियों की मैं लिस्ट बनाऊंगा और वो लिस्ट के अंदर मैं धीरे धीरे इन्वेस्टमेंट शुरू कर रहा हूँ। ठीक है, इन्वेस्टमेंट विल बी फॉर क्या कहते हैं, आप ये समझ लीजिए वो जो इन्वेस्टमेंट होगी वो कम से कम लगा लीजिए दो से तीन महीने तो मेरा कम से कम रहेगा रहेगा। ठीक है, इक्विटी में करूँगा मैं तो भी मैं आपको पहले से ही बता रहा हूँ। तो यहाँ पर जितने भी अभी क्यू थ्री के रिजल्ट अनाउंस होने शुरू हो चुके हैं और जो भी होंगे आगे उसमें से जो भी अच्छे अच्छे कंपनी होंगी जो अपने एस्टिमेशन को बीट कर देंगी, जिनका रिजल्ट अच्छा होगा, तो उनको मैं हर डिप के अंदर बाय करने के पूरे पूरे तरीके से मतलब मूड में हूँ। और जो लिस्ट होगी, जो भी लिस्ट मेरी प्रिपेयर होगी finally, that list I will share on YouTube members. ठीक है, 599 वाले ग्रुप जो है मेंबर्स के उनको मैं शेयर कर दूंगा and they will get their list, get the list and देखते हैं आगे क्या होता है। क्योंकि यहाँ पर फंडामेंटली जो शेयर्स हैं प्लस और वो फंडामेंटली शेयर्स जो हैं अगर आपके अच्छी आ, जो रिजल्ट हैं उसको अगर देते हैं, अनाउंस करते हैं, तो it is good to have those stocks in the portfolio and portfolio will definitely be will be in the profit. ठीक है, चलिए उम्मीद करते हैं आपको वीडियो समझ में आ गया होगा, मोटिव जो है वो आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके का रहता है एनालिसिस करना, एनालिसिस जो होगी वो आपकी रिजल्ट्स की किस तरीके से होगी आपको समझ के आ गया होगा। चलिए मिलते हैं अपने लाइव Telegram channel के ऊपर, तब तक के लिए thank you, thank you so much.